नमस्कार, KNOCKINGNEWS डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। Adani साहब के ऊपर एक और मुसीबत दिखाई दे रही है। Adani साहब की जांच हो रही है, Sibi जांच कर रहा है। आपको पता है सुप्रीम कोर्ट से उसने थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लिया था। उस टाइम के अंदर जो जांच चल रही है उसमें कुछ ऐसी चीज़ें निकल के आ रही हैं जिनसे पता चलता है कि Adani साहब की प्रगति में विदेशी हाथ है और ये जो विदेशी हाथ है ये भी तेज़ी से नहीं बढ़ा है। हिंडनबर्ग रिपोर्ट से थोड़ा सा अलग जानकारी है, लेकिन ये जानकारी कुछ इशारे करती है। आज इसी को समझेंगे कि आरबीआई को क्या मिला जिस पर आरबीआई अटक गया है, और समझने की कोशिश करेंगे कि इसके पीछे क्या गड़बड़ी संभावित है, क्या गड़बड़ी हो सकती है। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं अभी हाजिर होता हूं। देखिए, बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि गाड़ी कैसे चलती है। जो चला लेते हैं उनके लिए सरल होती है। इसी तरह से हम सबको व्यापार नहीं पता कैसे होता है। इस देश में अधिकांश लोगों को business करना नहीं आता है। अगर उनको business करना आता होता तो वो शायद इसमें और भी कई Adani आपके सामने खड़े हो जाते। लेकिन business करना आने के मायने क्या है? क्या ये मान्यता, ये धारणा सही है जो हमारे और आपके बीच में अक्सर हम सुनते हैं कि कोई भी आदमी अमीर ईमानदारी से नहीं बन सकता, ईमानदारी से कोई भी आदमी धन, बड़ी धन संपदा अर्जित नहीं कर सकता। लेकिन अगर हम इस थ्योरी को सही माने या गलत माने, लेकिन Adani साहब के आंकड़े कुछ कहना चाह रहे हैं और ये आंकड़े कुछ बता भी रहे हैं, और इन आंकड़ों के जरिए कुछ अंदर अंदर का आप सेंस भी करने की कोशिश करेंगे। आंकड़े कहते हैं कि Adani साहब की संपत्ति में अचानक इजाफा होना शुरू हो गया, एकदम से वो ऊपर जाने लग गई। कुछ कंपनियों के नाम बताए हैं जैसे Adani enterprises, Adani total gas, Adani transmission, Adani green, Adani ports और Adani पावर। इनका जो फॉरेन शेयर होल्डिंग पैटर्न है उसको असेस किया गया है, उसका विश्लेषण किया गया है, तो पता चला कि विदेशी निवेशकों की जो संख्या है, जो इन्वेस्ट करने वाले, उसमें एकदम से उछाल आ गया है। Foreign, foreign portfolio investors, portfolio investors वो होते हैं जो एक साथ बहुत सारे एक तरह के शेयरों में पैसा लगाते हैं। अब वो टाइमिंग देखें, ये वो टाइम था जब कोरोना आ चुका था या कोरोना के बीच का दौर चल रहा था और अंधाधुंध टीके इस देश में लगाए जा रहे थे। ये वो टाइम था जब पूरी दुनिया में सरकारों के ऊपर टीके की दलाली के आरोप लग रहे थे। आपको याद होगा ब्राजील में बोलसोनारो पर एक टीके पर एक डॉलर की रिश्वत लेने का आरोप लगा और नेपाल में भारत की एक टीका कंपनी के ऊपर यह आरोप लगाया गया कि वो रिश्वत देकर अपना टीका बेचने की कोशिश कर रही है और रिश्वत को लेकर बात बिगड़ गई कि बीच में कि भैया इतना नहीं इतना रिश्वत देंगे, और इस तरह से नेपाल में टीका भारत का उस समय अटक गया था। अब उसी दौर में हम ये देखते हैं कि अडानी जी की दौलत विदेशी पोर्टफोलियो इन्वेस्टर के जरिए तेजी से बढ़ती है। मैं ये तो नहीं कह रहा हूं कि इनकी दौलत किस कंपनी से कैसे आई है, ये मैं ना तो जान सकता हूं, ना कह सकता हूं, ना किसी बगैर ठोस आधार के मेरा अधिकार है। लेकिन मैं ये ज़रूर बता सकता हूं कि अडानी जो हैं उनकी कंपनियों में जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर हैं 2020 में उनकी संख्या 133 थी, जो मार्च 2023 में तीन गुना हो गई। तीन साल में तीन गुना, 410। अडानी टोटल गैस में ये तिरसठ थे जो 532 तक पहुंच गए। अडानी ट्रांसमिशन में बासठ से 431, अडानी ग्रीन में चौरानवे से 581 तक ये लोग पहुंच गए। ये आंकड़ा है जो सेबी को मिला जांच के दौरान। सेबी चौंक रही है कि अचानक विदेशों से इन्वेस्टमेंट कैसे आने लगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यहां इस पे लागू हो रहा है, लेकिन ये पैटर्न भी इस वक्त याद आ रहा है। किस तरह से दलाली का पैसा जो बड़े-बड़े नेताओं का दुनिया की होता है, वो दलाली का पैसा जो मॉरिशस जैसे देश हैं जहां पर टैक्स हेवन है, जो लोग जहां टैक्स चोरी करने वालों के स्वर्ग देश कहे जाते हैं, जहां पर टैक्स नहीं लगता है, किस तरह से दुनिया भर का काला धन अलग-अलग तरीकों से वहां पहुंचता है। वहां कुछ ऑफशोर कंपनियां हैं और ऑफशोर कंपनियां मतलब जो बाहर की कंपनियां हैं, और उसमें कुछ कंपनियां हैं शेल कंपनियां। उन कंपनियों का काम यह है कि वो उस पैसे को लेके आपके और अपने नाम से वो दुनिया में अलग-अलग जगह लगाती है। उनका ये तरीका होता है। पनामा लीक और पेंडोरा लीक्स में हम देख चुके हैं कि कौन-कौन कितने बड़े-बड़े लोग, नवाज शरीफ और बहुत सारे लोग इसमें पकड़े गए थे। भारत से भी बहुत सारे लोगों के नाम आए थे, फिर वो जांच कहाँ घुस गई किसी को नहीं पता, लेकिन बहुत सारे लोगों के नाम थे उसमें, बड़े-बड़े लोग थे, नामी लोग हिंदुस्तान के। मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ और आप सब जानते हैं। अभी मैं नाम लूँगा तो दो चार छूट जाएंगे, तो जिनका लिया उनके साथ अन्याय हो जाएगा। तो वो पैसा वहाँ ऑफशोर कंपनियों में पहुँचता है और उन ऑफशोर कंपनियों के ज़रिए वो पैसा वो अलग-अलग जगह इन्वेस्ट करते हैं, अलग-अलग जगह लगाते हैं। अब अडानी की कंपनियों में जो पैसा आया है वो कहाँ से आया ये तो हमको नहीं पता, ये तो आरबीआई बता सकती है। लेकिन हिंडनबर्ग रिपोर्ट में ये ज़रूर कहा गया था कि इनके पास बहुत सारा शेल कंपनियों से इन्वेस्टमेंट होता है, ये उसमें आरोप था जिसकी हम पुष्टि नहीं करते हैं और हम ये नहीं मानते कि वो सही है, लेकिन ये जानकारी उन्होंने दी थी जो हम आपको बता रहे हैं। आरबीआई ने इस रिपोर्ट में एसीसी, अंबुजा सीमेंट्स और एनडीटीवी की होल्डिंग्स पर गौर नहीं किया है, क्योंकि ये कंपनियां बाद में टेक ओवर की गई हैं। अगर होता तो इनमें और ज़्यादा जानकारियां मिलती, क्योंकि 2022 में तो इनकी लिस्टिंग हुई है। अब ये जानकारी की जांच सेबी कर रही है कि अचानक से इतना ज़्यादा विदेशी पैसा कोरोना के बाद में अडानी जी के पास कैसे पहुंचने लगा। मेरे पास 2008 से 22 का अडानी साहब का डेटा है, पूरी चार्ट लगा रहा हूं, लेकिन पढ़ रहा हूं ऊपर के 3-4 साल, जिन सालों का इसमें जिक्र है। 2019 में 52 बिलियन की इनकी वेल्थ थी, मतलब पूरी संपत्ति थी जिसको कहते हैं नेटवर्थ, और जो 10 बिलियन करीब पिछले साल से बढ़ी थी। 2020 में ये केवल 3.1 बिलियन बढ़ी और 55.2 बिलियन हो गई। बिलियन मतलब अरब, यानी पचपन अरब, पचपन दशमलव दो अरब हो गई। इसके अलावा 21 में ये 55 से 52 से पहले 55 ही थी, थोड़ी सी बढ़ी थी, लेकिन 2020 से 21 में अचानक ये 55 से 101 बिलियन हो गई, यानी 3 बिलियन की जो ग्रोथ हो रही हुई थी पिछले साल, वो सीधे 45.9 बिलियन की हो गई। अब आप इससे अंदाज़ा लगाइए। और उसके बाद में 2022 में फिर ये एक सौ अठारह, दो हज़ार बाईस में 118 बिलियन हो गई, फिर 16 बिलियन की ग्रोथ हुई। तो ये जो जंप आया है अडानी जी की वेल्थ में, ये भी वही टाइमिंग है जिस टाइम पे ये पैसा अडानी जी की कंपनियों में लगा। जो आंकड़े मैं बता रहा हूं उनको मैं अगर चार्ट में बदल दूं तो कुछ ऐसा चार्ट दिखता है जो पहले भी शायद आपकी नज़र में आया हो। तो कुल मिला के सेबी के सामने ये बड़ा सवाल है कि अचानक इतना सारा विदेशी निवेश कैसे आ गया। अब फिर वही सवाल उसके बाद में, ये पैसा किसका है, ये पैसा कैसा है, ये पैसा नंबर 1 का है या ये पैसा नंबर 2 का है, ये पैसा कहां से आया है, ये किन इन्वेस्टर का पैसा है। वो इन्वेस्टर इन 3 सालों में जब पूरी दुनिया लड़खड़ा रही है, अलग-अलग से तरह से अलग-अलग देशों की स्थिति है, और अडानी साहब खुद भी तरह-तरह से उठा पटक उनके साथ चलती रही है, ये रॉकेट की तरह ऊपर क्यों जा रहा है इनका ग्राफ, ये सोचने की बात है। खैर, सेबी का काम है, सेबी कर रही है, हमारा काम है आपको सूचना देना, वो हमने दे दी है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।